आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
प्रश्न दिया है, सूर्य और चंद्रमा के तापमानों का अनुपात हमें बताना है यदि उनके अधिकतम विकिरणों के जो उत्सर्जन के दरों की तरंग दैर्ध्य है यहाँ पे 140 एंगस्ट्रॉम और 4200 एंगस्ट्रॉम है और यहाँ पे हमें चार विकल्प जो है अनुपात में दिया गया है। तो आइए हम लोग इस प्रश्न को यहाँ पे हल करते हैं और देखते हैं कि इनमें से कौन सा विकल्प जो है सही होगा। तो हमें ताप का अनुपात निकालना है, यानी कि हम लोग यहाँ पे वीन का जो नियम होता है उसका प्रयोग करेंगे। तो ये हमारे पास हो जाता है लैम्डा एम, यानी कि अधिकतम तरंग दैर्ध्य किसी ताप के संगत यह इनका जो गुणनफल होता है वो बराबर हो जाता है बी के। बी जो है हमारे पास यहाँ पे वीन नियतांक होता है। तो इसके अनुसार अगर हम लोग देखें तो हमारा यहाँ पे समीकरण बन जाएगा लैम्डा एम वन गुणित ताप टी वन बराबर यहाँ पे हो जाएगा लैम्डा एम टू गुणित ताप टी टू, और हमें इनके ताप का जो अनुपात है उसे हम लोग को निकालना है, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ पे फिर लैम्डा एम वन बटे हमारे पास हो जाएगा लैम्डा एम टू बराबर यहाँ पे ताप टी टू बटे टी वन के रूप में हम लोग को प्राप्त होगा इस तरह से। तो हम लोग को इस समीकरण में मान रखना है और अपने प्रश्न को हल करना है, जहाँ पे लैम्डा एम जो है तरंग दैर्ध्य को दर्शा रहा है। तो यहाँ पे अगर तरंग दैर्ध्य का मान देखें तो एक हमें 140 एंगस्ट्रॉम और दूसरा हमें 4200 एंगस्ट्रॉम दिया गया है। तो इनके मानों को यहाँ पे रखेंगे तो ये हो जाएगा 140 एंगस्ट्रॉम बटे यहाँ पे हो जाएगा 4200 एंगस्ट्रॉम। एंगस्ट्रॉम से एंगस्ट्रॉम जो है वो कट जाएगा और हमारे पास यहाँ पे फिर इसको हल करेंगे तो ये वाला यहाँ से कट जाएगा, ठीक है। और फिर 14 से इसको हल कर सकते तो यहाँ से ये हो जाएगा 14 से एक बार में और ये 14 से 30 बार में, और ये किसका अनुपात हो जाएगा टी टू बटे टी वन का अनुपात होगा। लेकिन हमें टी वन बटे टी टू का अनुपात चाहिए तो ये हो जाएगा टी वन बटे टी टू बराबर यहाँ पे हो जाएगा तीस बटे एक के रूप में प्राप्त होगा। तो इसके अनुसार विकल्प में आएंगे तो विकल्प हमें दिया गया है एक अनुपात तीस, तो ये तो हमारा गलत हो जाएगा, ठीक है। बी दिया गया है तीस अनुपात एक, यानी कि हमारा बी विकल्प बिल्कुल सही होगा। सी बयालीस अनुपात चौदह गलत हो जाएगा। डी चौदह अनुपात बयालीस ये भी गलत है, यानी कि सही विकल्प जो होगा बी विकल्प होगा। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।